एलो गाईज राधे राधे कैसे हो आप आप सब ठीक होंगे गाईज आज हम बनाएंगे लडू गोपाल जी का पैंट और शट इस समर में भी और नाइट में भी ये ड्रेस पहना सकते हैं कुछ भी दिक्कत नहीं होती है बीना अस्तर बीना बुकरुम मैंने ये ड्रेस बनाय है और यहां पर मैंने दो नंबर के काना जी को पैनाया है कि इसको पैनाना भी बहुत ही इसी है गाईज में और भी बहुत सारे लडू गोपाल जी के ड्रेस के एज्व है लेरी के कुगिंग के हैंड़ वर के टीचिंग के वीडियो बनाये अगर आप देखना चाते है तो आप मेरी चैनल पर जाकर भी देख सकते हैं या तो चैनल की लिए इसक्रिप्शन बॉक्स में रग दूंगे तो देखेगा इस कैसे लग रहे मुझे कमेट करके जरूर बताना और ज्यादा पसंद आया हो तो अपने मीत्रों में वीडियो को जरूर शेयर करना लाइक करना सब 2.5 इचीस है इसी तरह से मैंने दूसरी भी एक स्ट्रिप ली है तो इसकी लंबाई भी 7 इचीस और चोड़ा इसकी 2.5 इचीस है एक स्ट्रिप काम सट बनाएंगे और दूसरी स्ट्रिप काम पैट बनाएंगे तो इसको हम दो पार्ट में डिवाइट कर देंगे तो देख अगर आपके कानाजी छोटे है तो आपको एक इंच कम करना है तो दोनों पाट में एक साइट हम इस तरह से रीबीन को टीच करके अटेज कर देंगे अब हम क्या करेंगे दोनों को मिलाएंगे अच्छे तरह से set करेंगे और यहां पर teach कर लेंगे चोड देंगे दोनों पाट को तो यहां पर मैंने 1.5 इंच teach कही है अब हम इस तरह से fold करेंगे और यहाँ पे हलका सा round shape देकर काट लेंगे तो यह अमारी बाजू बन के ready हो जाएगी तो यह मैंने one each is काटा है अब हम गले पर इस तरह से single fold करके teach कर लेंगे बहुती easy और आसान तरीका है गाईस और इस तरह से teach करने से गले की finishing बहुत अच्छी आती है अब हम इसको मोड कर यहाँ पे सीवलेस पर teach कर लेंगे इस तरह से हलका सा round shape दे देंगे और इस तरह से हम दूसरी बाजू पर पर teach कर लेंगे बहुती easy है बनाना तो देखे यह अमारी दोनों साइट teach हो गई है अब हम इसको सीधा कर लेंगे तो कुछ इस तरह से हमें सीधा कर लेना है यानि कि हमें पलट लेना है तो देखे यह अमारा पलट गया है अब नीचे की तरफ भी हम ribbon का यूज करेंगे आप चाहो तो कपड़े को मोड़ कर भी यहाँ पे teach कर सकते हो तो हम इस तरह से ribbon के बीच में एक कपड़ा रखेंगे और यहाँ पे teach कर लेंगे तो यह अमारा प्यारा सा summer short बनके ready है इसको हम नाइट में भी पैना सकते है तो देखे गाईज आप चाहो तो पीछे वैलक्रो भी अटेज कर सकते हो प्रेस बटन भी अटेज कर सकते हो अब हम बनाएंगे पैन्ट एक साइट हम ribbon को teach करके अटेज कर देंगे पाइपीन जैसे दीखेगा देखे कुछ इस तरह से teach करेंगे तो बहुत ही प्यारी सी पाइपीन बन जाएगी अब हम क्या करेंगे अच्छी तरह से set कर लेंगे और उपर की तरफ हम यह elastic डालेंगे तो guys कुछ इस तरह से हमें बीच में elastic रखना है और यहाँ पे double fold करके age कर लेना है देखे यहाँ पे elastic का कोई नाप नहीं है आपके लडू गोपाल जी का कमर में आ जाए उतना हमें elastic डालना है तो अब मैंने elastic साथ में ही डाल दिया है आप चाहो तो पेले नेपा बना कर भी डाल सकते हो अब हम खीच लेंगे जितनी जरूरत है उतना elastic रखेंगे बाल गोपाल जी के पेयर आजाए उतनी हमें elastic डालनी है तो यह अमारा अब rubber अच्छी तरह से set हो गया है अब हम दोनों किनारों पर इस तरह से जोड़ कर टीच कर लेंगे तो यह अमारी टीच हो गई है एक्ष्टा धागा कपड़ा और rubber काट लेंगे और अच्छी तरह से कपड़े को set कर लेंगे और जहां पे हमने joint लगाया उसको हम बीच में इस तरह से रखेंगे अच्छी तरह से और V safe में नीचे की और हम टीच कर लेंगे बहुत ही easy और simple तरीका है इस तरह का पेट बनाने का तो मैंने 0.5 इंचिस पर टीच किया है और बीच का मैंने cut कर लिया है अब हम इसको सीधा कर लेंगे तो कुछ इस तरह से हमें सीधा करना है तो guys यह हमारा प्यारा सा पेंट बनके ready है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो अपने मित्रों में वीडियो को जरू शेयर करना लाइक करना सब्सक्राइब करना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर राधे राधे हरे क्रिश्ना